तो साथियों, हम लेकर हाजिर हैं आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही विश्वसनीय संस्था का कंटेंट, वो है drishtiias का Test Series। साथियों साथियों आपका जो आने वाला एग्जाम है UPPCS prelims 2024 या उसके आगे जो होने वाला है RO/ARO, इन दोनों एग्जाम के लिए साथियों यह Test Series आपके लिए रामबाण साबित होने वाली है, क्योंकि साथियों यह Test Series आज की जो हमारी है यह यूपी स्पेशल से संबंधित है। साथियों यूपी स्पेशल में आपको करंट से जैसे सूचकांक हो गया और नई नई तरह की जो करंट अफेयर्स की चीजें हैं वो है, और जीएस से, क्योंकि साथियों सिर्फ सिर्फ आप स्टैटिक पर डिपेंड रहेंगे तो आप फेल हो जाएंगे। क्योंकि साथियों आजकल के जो सवाल पूछे जा रहे हैं साथियों, जो जीएस का भी आपसे सवाल पूछा जाता है तो करंट मुद्दे में जो चीजें रहती हैं वो करंट से जोड़कर पूछी जाती हैं, इसलिए आपको करंट से मतलब स्टैटिक्स आपके दिमाग में होनी चाहिए और आपको करंट अफेयर से हर एक चीजें अपडेट होनी चाहिए, तभी आप सफलता तक पहुंच सकते हैं साथियों। तो साथियों बहुत ही बेहतरीन Test Series होगा आपके आने वाले दोनों एग्जाम के लिए। अगर आप इसे फिर से दोहराना चाहते हैं, अगर इसको आपको पीडीएफ चाहिए साथियों, तो पीडीएफ के लिए हम मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक अपने टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा, आप इस पर मैसेज कर देंगे तो आपको पीडीएफ प्रोवाइड हो जाएगा। साथियों इतनी बड़ी और विश्वसनीय संस्था का कंटेंट है, आप एक बार इसे अगर अच्छे से अवलोकन कर लेते हैं तो यकीन मानिए साथियों यूपी स्पेशल से बहुत सारे टॉपिक से आप परिचित हो जाएंगे जो आपके सिलेबस में है चीजें। तो आप ऐसे एग्जाम जो प्रश्नों से परिचित रहेंगे तो आपके अंदर एक अच्छा कॉन्फिडेंस विकसित होगा, वही कॉन्फिडेंस एग्जाम हॉल में आपको मजबूती प्रदान करेगा, आपके दुविधा वाले प्रश्नों को भी वो सही करने का जो है जुनून रखता है, ये होती है कॉन्फिडेंस। तो चलें साथियों हम लोग पहला प्रश्न देखते हैं, बहुत बेहतरीन। वीडियो को आप लोग अंत तक देखिएगा साथियों, बहुत मेहनत लगती है बनाने में आप सबके लिए कंटेंट तैयार करना, बनाना साथियों। बहुत ही उम्मीद करता हूं आपसे कि आप हमारा सपोर्ट करेंगे। तो चले हम लोग देखते हैं पहला वीडियो को, पहला का पहला प्रश्न क्या कह रहा है। तो साथियों देखते हैं हमारा पहला प्रश्न, देखिए क्या वो बोल रहा है। ये कह रहे हैं साथियों पहले प्रश्न में, यमुना एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण, जिसे हम लोग ईडा भी बोलते हैं, ईडा उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस शहर में मेडिकल डिवाइस पार्क विकसित करने का कार्य कर रहा है? तो साथियों ये जो ईडा है यह उत्तर प्रदेश के किस शहर में मेडिकल डिवाइस पार्क बनाने का काम कर रहा है? तो साथियों यह है ग्रेटर नोएडा में बनाया जा रहा है मेडिकल डिवाइस पार्क। तो ये मेडिकल डिवाइस पार्क जो है साथियों ये क्या है, कोई पार्क नहीं है, यह एक, एक तरह का ट्रामा सेंटर है जो आधुनिक तरह के जो है चीजों से, मशीनों से लैस है, जो कैंसर हो गई या बड़ी-बड़ी घातक बीमारियों से संबंधित यहाँ पर इलाज होगा, तो उसी का नाम दिया है जो है ये Medical device park, medical device park दिया है जो ग्रेटर नोएडा में बनाया जा रहा है। कौन बना रहा है? ईडा बना रहा है। तो चले हम लोग साथियों देखते हैं अपना दूसरा प्रश्न। देखें साथियों दूसरे प्रश्न में आपको क्या पूछ रहे हैं। दूसरा प्रश्न में कह रहा है कि उत्तर प्रदेश के वित्त मंत्री सुरेश खन्ना ने 2024 और 25 के बजट में निम्नलिखित में से किस शहर में एरो सिटी बनाने की घोषणा की है? तो साथियों एरो सिटी क्या होती है पहले आप लोग थोड़ा सा ये जान लेंगे तो आपके लिए सही रहेगा। एयरपोर्ट के आसपास के वे विकसित क्षेत्र, वे विकसित शहर जहां पर जो है नेताओं के या बड़े-बड़े उद्योगपतियों के या बड़े-बड़े अमीरों के लिए जो है वो शहर होते हैं, जिस तरह के होटल, रेस्टोरेंट और तरह के जो इस तरह की जो चीजें होती हैं वो चीजें वहां पर बनाई जाती हैं, तो उसे एरो सिटी बोला जाता है। तो साथियों यह एरो सिटी कहां पर बनाया जा रहा है? यह लखनऊ में बनाया जा रहा है। बहुत बढ़िया चीजें साथियों हैं आपके लिए जो है एक तरह का गंतव्य स्थान, यानी जो लोग एयरपोर्ट से उतरेंगे तो उनके लिए एक लग्जरी सिटी टाइप का होगा जहां पर हर तरह की सुविधाएं होंगी। तो इसे एरो सिटी नाम दे दिया गया है जो लखनऊ में जो है बनाने की घोषणा की गई है। आगे हम लोग देखते हैं तीसरे वाले में साथियों बहुत बढ़िया प्रश्न है। हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने सूचित किया है कि उत्तर प्रदेश भारत का एक ऐसा पहला राज्य बनने वाला है जिसके पास कुल कितने विमानपत्तन होंगे। तो साथियों अभी जो कुल विमानपत्तन यानी एयरपोर्ट जो है वो इस समय जो कार्य कर रहे हैं या आगे मतलब उनका मतलब निर्माण हो रहा है या आगे निर्माण होगा, सब मिलाकर साथियों ये जो है इक्कीस, इक्कीस विमानपत्तन हो जाएंगे उत्तर प्रदेश के पास, जो भारत का पहला राज्य बनने वाला है। विकल्प नंबर सी हो जाएगा आपका 21। आगे देखते हैं हम लोग चौथे में। तो साथियों चौथे में देखते हैं, हर एक प्रश्न का कहीं न कहीं से उत्तर प्रदेश का लिंकेज होता है साथियों, इसलिए बहुत ही बेहतरीन डायरेक्ट इनडायरेक्ट, ऐसा नहीं सिर्फ डायरेक्ट ही यूपी से आ सकता है। जो यूपी स्पेशल के क्वेश्चन होते हैं बहुत सारे आपको ऐसे प्रश्न मिलेंगे जो लगते नहीं है यूपी स्पेशल के हैं, लेकिन रियल में कहीं न कहीं उनका कनेक्शन यूपी से होता है। तो देखें निम्नलिखित में से कौन सा दा-, कौन सा कथन दादा भाई नौरोजी के बारे में सही नहीं है। तो दादा भाई नौरोजी के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है साथियों, आप लोग को मालूम है दादा भाई नौरोजी को grand old man of India कहा जाता है साथियों, ये बात सच है, लेकिन हमसे गलत पूछा है, जो गलत होगा हम उसे बताएंगे। और इन्होंने ही poverty and un British rule in India नामक एक पुस्तक लिखी थी, जिन्होंने उसमें भारत के धन निर्गमन का सिद्धांत दिया था कि अंग्रेज जो हमारा धन लूट के ले जा रहे हैं यहाँ से, उससे भारत को कोई लाभ नहीं हो रहा है। तो ये भी बात सही है।
सी वाले में साथियों कह रहा है वह ब्रिटिश संसद के सदस्य के रूप में चुने जाने वाले पहले भारतीय थे। यह साथियों, ये तीनों बातें सही हैं जो हमें क्लियर है, ये तीनों बातें सही हैं, तो इसका मतलब यही चौथा गलत होगा, तो चौथा ही हमारा उत्तर है। क्यों साथियों चौथा उत्तर है साथियों? तीन बार ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे साथियों, तीन बार चुने गए थे। अब लेकिन साथियों यहाँ बात यह है कि कब चुने गए थे साथियों, तो यहाँ पर देखिए जो गलती दिया छियासी में, पचासी में नहीं, बल्कि यह छियासी में चुने गए थे एक बार, और उसके बाद कब चुने गए थे साथियों? तिरानवे में चुने गए थे। ये बात तो सही है, तिरानवे में, अठारह सौ तिरानवे में चुने गए थे, और उसके बाद 1906 में चुने गए थे, जब एक बार गरम दल नरम दल में विरोध चल रहा था, तो ये 1906 में। तो यहाँ पर जो है ये तीनों यही यही चीज यहाँ पर गलती कर दिया, इसीलिए ये सही है क्योंकि हमसे गलत पूछा था। आगे बढ़े हम लोग, पांचवा में देखते हैं क्या पूछ रहा है साथियों। तो साथियों एक रिपोर्ट आई थी, उस रिपोर्ट के आधार पर आपको ये बताना है कि कौन सा राज्य पंचायती राज संस्थाओं का जो है राजस्व में सबसे अधिक हिस्सा है, यानी किस राज्य में पंचायती राज जो है उसके राज्य के राजस्व में बहुत सबसे अधिक राजस्व है। इसका पूछने का मतलब यही जो इतना लिखा है इसका कोई मतलब नहीं है इतना लिखने का, सिर्फ कुछ रिपोर्ट आई थी उन्हीं रिपोर्ट के आधार पर आपसे कह रहा है पंचायती राज संस्थाओं के वित्त रिपोर्ट के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में पंचायतों का अपने संबंधित राज्य के स्वयं के राजस्व में सबसे अधिक हिस्सा है। तो साथियों उत्तर प्रदेश, विकल्प नंबर डी हो जाएगा। उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य है साथियों जहां पर ये पंचायती राज्य जो है इसके कुल राजस्व में सबसे अधिक योगदान देती है, तो यही सही है आपका। आगे चले हम लोग देखते हैं हमारा ये प्रश्न जो है कितना देती है साथियों, ढाई परसेंट, कुल राजस्व का ढाई परसेंट देती है, इतना याद रखिएगा। आगे देखते हैं हम लोग साथियों, बहुत अच्छा प्रश्न है, आपसे कई एग्जाम में ये पूछ सकता है सोलर सिटी के बारे में। तो सोलर सिटी परियोजना के तहत उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर सोलर सिटी, कौन सा पहला शहर सोलर सिटी होगा? तो साथियों आपको बता दूं, सोलर सिटी परियोजना के तहत उत्तर प्रदेश का पहला जो शहर है वो अयोध्या, जिसे सोलर सिटी विकसित करने का लक्ष्य रखा गया है। अब बात आप लोग सोचते होंगे साथियों ये सोलर सिटी होती क्या है? तो साथियों ऐसा नहीं कि उस शहर को पूरे तरीके से जो है बिजली जितनी उसकी खपत होती है पूरा सोलर के माध्यम से, ऐसा नहीं है। तो वहां पर साथियों जो सरकारी आवास होते हैं, सरकारी आवास की जितनी बिजली जरूरत होगी उसको सोलर के माध्यम से पूरा करना, या फिर जो सड़कों पर जो खंभों पर लाइटें लगी होती हैं उसकी लाइटों की जो है जितनी बिजली चाहिए उसको सोलर के माध्यम से करना, या फिर जो गलियों में लगी रहती हैं या फिर अन्य जगह पर जो कुछ छोटे-छोटे संस्थाएं होते हैं उसमें जो बिजली की खपत होगी वो सोलर के माध्यम से। तो यही होता है यह सोलर सिटी। ये क्या होता है साथियों, यह जो है जो एक तरह से जो ईंधन होती है, जैसे कोयला वगैरह पे जो डिपेंड बिजली है, उसको कम करना है। आगे चले हम लोग देखते हैं क्या है हमारा सातवां प्रश्न। तो सातवें में साथियों क्या कर रहा है, हाल ही में पहले, हाल ही में पहले skill India centre, skill India centre का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? तो किस शहर में किया गया है साथियों स्किल इंडिया सेंटर का उद्घाटन किस शहर में किया गया है, आपसे ये सवाल पूछा जा रहा है। तो साथियों ये जो किया गया है यह ओडिशा के संबलपुर में, विकल्प नंबर सी हो जाएगा। यह क्या होता है साथियों, एक स्किल जो प्रशिक्षण होता है उसको स्किल यानी एक तरह का जो है वो जो ह्यूमन होते हैं उनको पूंजी टाइप का बनाना, जैसे हमें हमारे अंदर कोई काम करने की स्किल नहीं है तो हमारे अंदर एक जो स्किल विकसित हो जाएगी अगर, तो हम लोग हम कहीं हम एक तरह के पूंजी हो जाएंगे, हमें कोई कंपनी रख लेगी काम करने के लिए। वही स्किल, एक स्किल का प्रशिक्षण देने के लिए यह किया जा रहा है संबलपुर में। आगे देखते हैं हम लोग आठवें में। तो आठवां में साथियों आपसे कह रहा है हाल ही में प्रधानमंत्री ने किस शहर में कल्कि धाम मंदिर की आधारशिला रखी है? तो कल्कि धाम मंदिर की आधारशिला प्रधानमंत्री ने कहाँ रखा है? तो उत्तर प्रदेश के संभल जिले में, विकल्प नंबर ए। ये कल्कि धाम मंदिर क्या है साथियों? आप ये विष्णु का हम लोग अब मा, जैसे माना जाता है कि विष्णु के कुल 24 अवतार हैं। 24 अवतार में अब तक जो है कुल 23 अवतार हो चुके हैं। तो ये जो 24वां अवतार है वो कलयुग के अंत में आने वाला है, तो इसीलिए यह कल्कि धाम मंदिर बनाया गया है कि विष्णु का जो 24वां अवतार होगा तो यही उसकी के लिए जाना जाएगा ये कल्कि धाम मंदिर। तो विकल्प नंबर ए हो जाएगा, संभल उत्तर प्रदेश का एक जिला है। आगे देखें हम लोग, देखें यहां पर साथियों क्या है, अति आवश्यक सेवा संधारण अधिनियम निम्नलिखित में से किस वर्ष पारित किया गया? बहुत बेहतरीन है साथियों, मैंने कहा ना कि जो चीजें करंट में रहती हैं उसी से जोड़कर पूछा जाता है। जैसे आजकल किसान अभी जो एस सी एस टी का एक धरना प्रदर्शन था, चक्का जाम करने वाला था, भारत बंद करने वाला ये एक तरह का आंदोलन था, फिर या इसके पहले जो है किसान आंदोलन था जो पूरा रोड जाम करके बैठे थे। तो इसी की समस्या के लिए, इन्हीं सभी समस्याओं से निपटने के लिए उन्नीस सौ अड़सठ में एक अति आवश्यक सेवा संधारण अधिनियम बनाया गया था। तो ये पूछ रहा है किस वर्ष बनाया गया था, तो उन्नीस सौ अड़सठ में। अब आपको ये क्या है साथियों, जैसे कोरोना काल में सब चीजें ठप थी, लेकिन जो अति आवश्यक चीजें थी जैसे दूध हो गया, गैस सिलेंडर हो गया, खाने पीने की चीजें हो गई, इनका आवागमन नहीं रोका था, नहीं तो पब्लिक क्या खाए पिएगी। तो इसीलिए कोई अगर धरना प्रदर्शन दे रहा है तो उसको अति आवश्यक चीजों के लिए वो नहीं रोक सकता, अगर रोकेगा तो उसके ऊपर कार्रवाई होगी। जैसे दूध जा रहा है, गैस सिलेंडर की गाड़ी जा रही है, या फिर डॉक्टर्स कहीं जा रहे हैं, तो उनको नहीं रोका जाएगा। तो यही है, अगर ये अगर पारित किया गया था तो इसीलिए कि अति आवश्यक सेवा संधारण को डिस्टर्ब न किया जाए उन्नीस सौ अड़सठ में। आगे देखें हम लोग, तो साथियों यहाँ पर हमें क्या दिया है, दसवें वाले में मिलान वाला प्रश्न है, जो कि बहुत ही अच्छा प्रश्न है। ये क्या इसमें कह रहा है साथियों, देखें ये एक तरफ आपको यहाँ पर दे दिया है औद्योगिक गतिविधि और दूसरी तरफ उसका स्थान दिया है, कौन से स्थान पर कौन सी औद्योगिक गतिविधियां हैं उसी को आपको मिला देना है। तो आप सबसे पहले उसको मिलाइए जिसको आप अच्छे से जानते हो, जिससे आप अच्छे से परिचित हो। तो हम अच्छे से परिचित हैं साथियों, कन्नौज इत्र के लिए प्रसिद्ध है, इत्र यानी परफ्यूम पार्क कहाँ है, कन्नौज में है। तो डी वाला दो पर होना चाहिए। तो साथियों सोचियो, आप सोच कर देखो डी दो पर कहाँ है, सिर्फ एक ही जगह पर है, वो भी बी वाले में है। तो उत्तर आपका बी हो जाएगा। सोचो हमें एक ही फैक्ट यहाँ पर केवल मालूम था और एक ही से हमें उत्तर मिल गया। तो यही होता है मिलान वाले प्रश्नों में कि आपको जानकारी बहुत हल्की है, बहुत कम है, फिर भी आप लड़ने की कोशिश किए और लड़कर उत्तर को निकाल लिया आपने। तो ये होती है उत्तर निकालने की कला। तो फिलहाल जो और मैचिंग है साथियों, और अगर बता दें तो ग्रीन अमोनिया प्लांट ये आ जाएगा साथियों गोरखपुर, गी से ग्रीन, ग से गोरखपुर, ऐसे समझ लीजिएगा। और मेगा फूड पार्क जो है साथियों ये कहाँ है, यह बरेली में है। और एक आपका जो बचा है यह रिवॉल्वर फैक्ट्री कहाँ है, यह हरदोई में है। तो ये हम मैंने आपको बता दिया, उत्तर बी हो जाएगा आपका। आगे हम लोग ग्यारह में देखते हैं। तो साथियों ग्यारह वाले क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला, कौन सा जिला उत्तर प्रदेश के रक्षा औद्योगिक गलियारे के छह नोड्स का हिस्सा नहीं है। तो साथियों ये रक्षा औद्योगिक गलियारा क्या है, तो इसको थोड़ा सा अगर आप समझ लेंगे तो आपके लिए बहुत बड़ा ये लाभकारी सिद्ध होगा। तो साथियों क्या है ये, तो ऐसे समझिए इसको, ये जैसे छह, छह नोड्स हैं रक्षा औद्योगिक गलियारे में, इसका मतलब कहां कहां पर वो रक्षा से संबंधित उपकरण बनाए जाते हैं, जैसे बम हो गया, रिवॉल्वर हो गई, ये सब रक्षा से संबंधित जो सामान बनते हैं, तो वो साथियों कहां कहां है, अलीगढ़ में है, सॉरी यहाँ पर मैं थोड़ा सा पेन ले लूं, तो अलीगढ़ में है एक। अलीगढ़ के बाद साथियों आएंगे तो आपको आगरा मिल जाएगा, आगरा में है। उसके बाद साथियों आएंगे आप थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो आपको लखनऊ मिल जाएगा, लखनऊ में। फिर उसके बाद जो है आपको मिल जाएगा झांसी और चित्रकूट में। तो यहाँ पर देखा आपने सब आया, अलीगढ़ आ गया, कानपुर आ गया, आगरा आ गया और ये सब छह जिले आए। यहाँ पर खुर्जा नहीं है, तो विकल्प नंबर डी यहाँ पर ये छह नोड्स का हिस्सा नहीं है। तो आप लोगों को ये मैप में दिखाई दे रहा होगा, यही छह गलियारे हैं, ये जो है रक्षा औद्योगिक गलियारे कहे जाते हैं, जिसमें खुर्जा नहीं है। आगे देखें हम लोग बारह में, तो इसमें साथियों क्या कहा जा रहा है आपसे, उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश के वर्ष 2024-25 के बजट में कुल राजकोषीय घाटा कितना अनुमानित है? तो साथियों बहुत ही लाजवाब प्रश्न है। उत्तर प्रदेश के राजकोषीय बजट में कुल राजकोषीय घाटा ये कितना है जो इस साल का बजट 2024-25 में, तो तीन दशमलव यहाँ पर साथियों क्या है, तीन दशमलव ये चार छह हो जाएगा। तो यहाँ पर यही है बारह का बी हो जाएगा उत्तर आपका ये वाला, इतना बजट घाटा है। तो अगर आपसे यहाँ पर कभी-कभी ऐसा भी पूछ लेगा कि कितने का बजट पेश किए थे जो उत्तर प्रदेश के वित्त मंत्री हैं सुरेश खन्ना, वो कितने का इस साल बजट पेश किए थे, ऐसा भी सवाल आपसे पूछा जा सकता है। तो सात दशमलव चार छह, सात दशमलव चार छह लाख करोड़ इतने का बजट पेश किया गया था, जो अब तक की सबसे अधिक का बजट था। तो इसे याद रखिएगा, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तेरह में हम लोग देखते हैं, तो तेरह में साथियों आपसे क्या पूछ रहा है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के बारे में। तो राज्य व्यापार सुधार कार्य योजना 2019 के आधार पर कारोबार में सुगमता, तो कारोबार में सुगमता जिसे इंग्लिश में हम लोग ईज ऑफ डूइंग बिजनेस कहते हैं, तो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के मामले में उत्तर प्रदेश का क्या क्रम है, उत्तर प्रदेश का क्या स्थान है? तो साथियों ईज ऑफ डूइंग के मामले में उत्तर प्रदेश का दूसरा स्थान है, विकल्प नंबर बी हो जाएगा। ईज ऑफ डूइंग का मतलब होता है बिजनेस करने में, आपको कोई उद्योग लगाने में सबसे सरलता कहां पर है, तो वो उत्तर प्रदेश दूसरे स्थान पर है, विकल्प नंबर आपका बी हो जाएगा। और सबसे पहले अगर आप लोग देख सोच रहे होंगे तो सबसे पहले कहां है, आंध्र प्रदेश में है। ये ए एन डी में लिखकर पी लिख दे रहा हूं, उसे समझ जाइएगा, आंध्र प्रदेश में है चंद्रबाबू नायडू के यहाँ। तो विकल्प नंबर बी फिलहाल इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। द्वितीय स्थान पर उत्तर प्रदेश है, पहले नंबर पर आंध्र प्रदेश। आगे देखते हैं हम लोग चौदह वाले में, चौदह में साथियों क्या पूरा निराश्रित महिला पेंशन योजना। तो आप लोग सोच रहे होंगे ये निराश्रित महिला पेंशन योजना क्या है कि ऐसी महिलाएं जिनको कोई आसरा नहीं है, यानी जो विधवा हो चुकी हैं, उन्हीं विधवा महिलाओं को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा निराश्रित महिलाओं को पेंशन के रूप में कितनी राशि दी जाती है? तो साथियों हजार रुपया। तो विकल्प नंबर बी हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में जो निराश्रित यानी विधवा महिलाएं हैं उनको हजार रुपया पेंशन यूपी सरकार देती है। आगे देखें पंद्रह वाले में, तो साथियों ये पंद्रह वाले में आपसे क्या पूछ रहे हैं, ये कन्या सुमंगला योजना के बारे में है साथियों। कन्या सुमंगला योजना के बारे में आप लोग जानते हैं, यह कन्या है, जैसा कि इसका नाम ही है कन्या से संबंधित। तो साथियों ये यह जो है कन्या 2019 में इसको लॉन्च किया गया था। ये जो ऐसा आपसे डेट भी पूछ सकता है कि जो कन्या सुमंगला योजना है 2019 में इसको लॉन्च किया गया था। तो ये क्यों किया गया था कि उत्तर प्रदेश जो देश में उत्तर प्रदेश में बालिकाओं की संख्या को बढ़ाना, लिंगानुपात को बढ़ाना, भ्रूण हत्या को कम करना, बालिकाओं को पढ़ाना, उनकी स्वास्थ्य सुविधाएं देखना, इन्हीं सब के लिए यह फिलहाल आया था। तो पहला इसमें क्या कह रहा है साथियों, पहला वाला जो कथन है, इन्हीं कथनों को दोनों को पढ़कर हमें सही उत्तर देना है, सही उत्तर विकल्प में। तो बालिका के परिवार को वित्तीय सहायता प्रदान करना अब करने के लिए वर्ष 2019 में शुरू किया गया था। यस, विकल्प नंबर ए तो सही है, कथन एक तो सही है। और आपको मैं बता दूं, यह सिर्फ जो है परिवार की दो लड़कियों के, ज्यादा से ज्यादा दो लड़कियों के लिए सब सुविधा मिलता है। दो से ज्यादा अगर लड़की रहेंगी तब उनको नहीं मिलेगा, मतलब मिलेगा केवल दो लड़कियों को मिलेगा। आपको दस लड़कियां उससे फर्क नहीं पड़ता, मिलेगा केवल दो को। तो ये है, ये सही है। दूसरा वाला क्या कह रहा है, आमतौर पर एक परिवार में दो बालिकाएं ही इस योजना का लाभ उठा सकती हैं। यस, मैंने यही बात बता भी बताया आपको। तो यहाँ पर दोनों के दोनों कथन सही हैं। पंद्रह का आपका उत्तर बी हो जाएगा, दोनों कथन सत्य हैं। आगे देखें हम लोग सोलह में, सोलह में साथियों प्रधानमंत्री जनधन योजना के बारे में दिया है। प्रधानमंत्री जनधन योजना के संदर्भ में कौन सा कथन सही है, इसको देखकर कथनों को पढ़कर सही उत्तर आप दीजिएगा इन दोनों कथनों को पढ़कर। तो पहला दिया साथियों, वित्तीय समावेशन के उद्देश्य से इस योजना की शुरुआत 2014 में की गई थी। यस साथियों, मोदी सरकार जब बनी थी 2014 में, उसके बाद जो है यह 2014 में प्रधानमंत्री जनधन योजना, यही योजना साथियों जो आपको फ्री में खाते खोले जा रहे थे, लोग सोच रहे थे कि इसी फ्री वाले खाते में मोदी जी 15 लाख भेजेंगे, लेकिन यह खाता इसलिए खोला जा रहा था क्योंकि जो सरकार पहले गरीबों को कुछ कल्याण के लिए कुछ सहायता राशि देती थी तो बिचौलिए खा जाते थे, तो उन्हीं बिचौलियों से बचने के लिए बैंक होगा, हर एक व्यक्ति का बैंक में खुल रहा था जीरो अकाउंट में, और उस व्यक्ति को अगर सरकार कोई लाभ देगी, कोई सहायता देगी तो डायरेक्ट उसके बैंक अकाउंट में देगी, जिससे बिचौलिए न खा पाए। तो इसीलिए आया था। तो पहला कथन सही है।
इस योजना के तहत खाता धारकों में उत्तर प्रदेश दूसरे स्थान पर। तो साथियों, कैसे उत्तर प्रदेश की सभी राज्यों में जनसंख्या सबसे अधिक है, तो स्वाभाविक सी बात है खाता भी सबसे अधिक खुला होगा, और ये भी बात है कि वंचित जो होंगे शायद वो भी सबसे ज्यादा ही वंचित होंगे। तो सबसे ज्यादा खाता धारक जनसंख्या उत्तर प्रदेश में है, तो उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है, दूसरे पर नहीं। तो यहाँ पर पहला रहना चाहिए था, तो इसलिए यह गलत हो गया। तो केवल जो है एक सही है हमारा, सोलह का सी हो जाएगा। बहुत अच्छा, आगे देखते हैं हम लोग सत्रह में देखते हैं क्या है। साथियों इसी प्रश्न का अभी मैं जिक्र आपसे थोड़ी देर पहले किया था, आ गया ये प्रश्न सेम टू सेम वही है। उत्तर प्रदेश के वित्त मंत्री जो हैं सुरेश खन्ना, इनका सुरेश खन्ना का जो गृह जनपद है वो शाहजहांपुर है। तो सुरेश खन्ना राज्य विधानसभा में वित्तीय वर्ष 2014 2024-25 के लिए किस राशि का रिकॉर्ड बजट पेश किया? तो मैंने अभी बताया सात दशमलव छह, सात दशमलव चार छह लाख करोड़, इतने राशि का बजट पेश किए, जो अब तक का सबसे रिकॉर्ड, सबसे ऐतिहासिक बजट था। क्योंकि हर बजट अपने आप में ऐतिहासिक होता है। जो पिछला बजट जो आ, आ, आगे जो बजट आएगा इसका रिकॉर्ड तोड़ेगा, उसके जो बजट आगे आएगा उसका रिकॉर्ड तोड़ेगा। ये बजट की विशेषता होती है। आगे देखें हम लोग अठारह में, उत्तर प्रदेश में व्हीट स्टॉल्क जो एक हस्तशिल्प उत्पाद है, यह उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जिलों में से किसकी विशेषता है? तो साथियों व्हीट स्टॉल्क ये क्या होता है कि गेहूं की फसल से एक प्रकार की जो है कपड़ों पर ये एक तरह का डिजाइन बनाया जाता है, तो यही होता है व्हीट स्टॉल्क। उत्तर प्रदेश के यह किस जिले में यह होता है, तो ये आपसे पूछ रहा है यह किस जिले में, तो विकल्प नंबर साथियों बहराइच हो जाएगा। ये बहराइच में व्हीट स्टॉल्क जो एक हस्तशिल्प कला है, यह उत्तर प्रदेश के बहराइच में यह किया जाता है, विकल्प नंबर ए। साथियों देखें बहुत ही बढ़िया प्रश्न यहाँ पर 19 वाले में क्या दिया है, एक तरफ आपको जिला दिया है, एक तरफ यहाँ जिला है और दूसरी तरफ उस जिले की प्रसिद्ध चीजें क्या है वो है। तो कौन सा तीन गलत हैं, एक सही है, वही सही वाले को आपको पकड़ना है। तो साथियों बांदा जो है, बांदा में एक केन नदी बहती है, वहां एक सचर पत्थर पाए जाते हैं। तो सचर पत्थरों पर कुछ डिजाइन बनाए जाते हैं, तो वो कहाँ हो गया, बांदा ये सचर जोन में हो गया। इसका मतलब पहला गलत हो गया, पहला यहाँ है। अब इसका वाले पे ये आ गया तो इसका मतलब ये भी गलत है। चित्रकूट में साथियों, चित्र मतलब वही एक तरह का समझ लिए खिलौना, खिलौना मतलब लकड़ी के खिलौने, चित्रकूट में लकड़ी के खिलौने के लिए प्रसिद्ध है। तो ये साथियों ये गलत, ये दोनों गलत हो गए क्योंकि ये दोनों उल्टा दे दिया था, ये भी गलत, ये भी गलत। बलिया में साथियों बिंदी, जिन्हें हम लोग यूपी बिहार में टिकुली बोला जाता है, तो टिकुली के लिए बलिया प्रसिद्ध है, विकल्प नंबर सी यही सत्य है। और कुशीनगर में साथियों ये सिरेमिक उत्पाद नहीं है, यह गलत है। बुलंदशहर में ये सिरेमिक उत्पाद जो है ना, यह बुलंद मैं बुलंद लिख दे रहा हूं, सिरेमिक उत्पाद बुलंदशहर में है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। और कुशीनगर में केले के रेशे से जो एक तरह के उत्पाद बनाए जाते हैं केले के रेशे से, तो वो कुशीनगर, क से कुशी, के से केले, इन सबको याद रखिएगा। फिलहाल बलिया सही है, बिंदी यानी टिकुली। आगे देखते हैं हम लोग बीस में, तो बीस वाले में साथियों क्या पूछा जा रहा है आपसे, उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त और उपलोकायुक्त संशोधन विधेयक 2024 को में उत्तर प्रदेश ने विधानसभा पारित किया है यह, और इस विधेयक में निम्नलिखित में से क्या संशोधन किए गए। तो साथियों जो संशोधन किया गया इसमें लोकायुक्त और उपलोकायुक्त कार्यकाल आठ से पांच वर्ष कर दिया गया, ये बात सही है। और इन पदों की अधिकतम आयु को घटाकर बासठ वर्ष कर दिया गया है, ये बात गलत है, बासठ वर्ष नहीं साथियों, इनकी अधिकतम आयु को सत्तर वर्ष किया गया है। तो विकल्प नंबर ए सही है, दो गलत हो गया। बी का केवल बीस का क्या हो जाएगा हमारा, सी हो जाएगा, ये केवल एक हो जाएगा। बहुत अच्छा, आगे चले हम लोग इक्कीस में देखते हैं साथियों, क्या गजब का प्रश्न है, बहुत ही शानदार प्रश्न है, सिर्फ थोड़ा सा दिमाग लगाना है। आप लोगों को मालूम है अठारह सौ तेरह का जो चार्टर एक्ट आया था, अंग्रेजों ने लेकर आए थे, तो उसमें क्या था कि कंपनी के जो व्यापार एकाधिकार था उसको समाप्त कर दिया गया था। एकाधिकार को समाप्त करके सिर्फ चाय का व्यापार और चीन के साथ, साथ व्यापार को छोड़ा गया था। और अठारह सौ तैंतीस में यानी इसके बीस साल बाद चीन के साथ व्यापार और चाय का व्यापार के एकाधिकार को भी समाप्त कर दिया गया। तो इसमें कह रहा है वर्ष अठारह सौ चार्टर एक्ट अधिनियम के संदर्भ में दो कौन सा कथन सही है, सही उत्तर बताना है आपको। जब आप पहला पढ़ेंगे तो कह रहा है इसने भारत के साथ व्यापार पर कंपनी के एकाधिकार को समाप्त कर दिया। तो मेरे भाई कंपनी के एकाधिकार को अठारह सौ तेरह में ही समाप्त कर दिया गया था, अठारह सौ तैंतीस में नहीं। तो ये चीजें गलत हो गई आपकी। इसमें प्रेसिडेंसियों को विधि निर्माण की शक्ति से वंचित कर दिया तथा विधायी शक्ति को गवर्नर जनरल और उसकी परिषद को सौंप दिया गया। तो यह साथियों ये बात सही है। तो इक्कीस वाले का जो आपका उत्तर होना चाहिए साथियों यह बी होगा, क्योंकि केवल दो सत्य है, ए वाला तो गलत हो गया, बी सही है। आगे देखें हम लोग बाईस में देखते हैं क्या है। तो साथियों बाईस वाले में देखें कितना अच्छा सवाल है ये, थोड़ा सा दिमाग लगाने वाला। उन्नीस सौ बाईस में, ये भी यूपी से संबंधित है, ध्यान दीजिएगा। उन्नीस सौ बाईस में असहयोग आंदोलन के अचानक समाप्त होने के कारण कौन सी प्रमुख घटना थी? तो आप लोगों को मालूम है उन्नीस सौ बीस में जो गांधी जी असहयोग आंदोलन शुरू करे और गोरखपुर के चौरी चौरा नामक स्थान पर एक घटना हो जाती है जो आज के समय में चौरी चौरा नाम से फेमस है।
तो उसी चौरी चौरा के कारण गांधी जी आंदोलन को बंद कर देते हैं, असहयोग आंदोलन को, जिससे युवा वर्ग नाराज होता है तो क्रांतिकारी आंदोलन शुरू करता है। और उसी समय 1923 में गांधी जी से नाराज होकर मोतीलाल नेहरू, सी आर दास ने स्वराज पार्टी भी बना लिया था। तो जो सबसे पहले संविधान बनाने का प्रस्ताव स्वराज पार्टी ने ही रखा था। तो ये सब चीजें एक्स्ट्रा नॉलेज में है, याद रख लीजिएगा। आगे देखते हैं हम लोग तेईस में, उन्नीस सौ उनचास में परमहंस मंडली, परमहंस मंडली का गठन निम्नलिखित में से किस समाज सुधारक ने या सुधारक ने किया था? तो साथियों जो किया था वो दादोबा पांडुरंग ने किया था, विकल्प नंबर बी, यानी अठारह सौ उनचास में परमहंडली, परमहंस, परमहंस मंडली का गठन दादोबा पांडुरंग ने किया था। और क्यों किया था साथियों? ये जात पात का जो भेदभाव था, जात पात का जो जहर था, इसको खत्म करने के लिए। तो विकल्प नंबर डी। आगे देखते हैं हम लोग 24 में क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन वर्ष 2030 में चटगांव शस्त्रागार पर छापे के लिए जिम्मेदार था? तो वर्ष 1930 में चटगांव शस्त्रागार पर छापे के लिए जिम्मेदार कौन था, कौन छापा किया था? तो साथियों इंडियन रिपब्लिकन आर्मी। तो विकल्प नंबर बी हो जाएगा, यहाँ सी डी ऑप्शन तो नहीं दिया है, लेकिन उत्तर यहाँ बी होगा। इंडियन रिपब्लिकन आर्मी ने ही 1930 में चटगांव के शस्त्रागार पर छापा मारा था। तो विकल्प नंबर यहाँ पर <clears throat> सॉरी, तो यहाँ पर हमारा उत्तर बी हो जाएगा, 24 का बी। बहुत अच्छा। आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 25 में क्या होगा। तो साथियों एक से बढ़कर एक प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल को भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है? तो साथियों हम लोग किसी को अगर मुक्तिदाता मतलब प्रेस को मुक्ति दे दिया, प्रेस को जो सेंसर लगा था उस पर माफ कर दिया, तो माफ कर दिया, कौन माफ कर दिया? मेटकॉफ। मेटकॉफ, माफ, नाम इसी तरह से है ना, माफ किया, कौन किया? मेटकॉफ किया। तो विकल्प नंबर डी हो जाएगा, चार्ल्स मेटकॉफ को भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है। यानी बहुत सारे सेंसर लगा दिए गए थे जो पहले, तो उसी सेंसर को हटाया था यह चार्ल्स मेटकॉफ ने। तो चार्ल्स मेटकॉफ कब था? 1835 से 1836, एक साल के लिए यह जो है गवर्नर जनरल बना था, 35 से 36 तक। तो आगे देखें हम लोग, यह है 26 वाले क्वेश्चन में 26, तो इसमें क्या कहा जा रहा है? फराजी आंदोलन के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो ये जो फराजी आंदोलन है इसके संदर्भ में कौन सा कथन आपका सही है?
इन दोनों कथनों को पढ़कर आपको सही उत्तर देना है। तो दीजिए, आप कैसे देंगे सही उत्तर? तो पहला वाला जब पढ़ेंगे तो कह रहा है यह ब्रिटिश सरकार के खिलाफ पहला कर मुक्त अभियान था। तो ब्रिटिश सरकार के खिलाफ यह पहला कर मुक्त अभियान था साथियों। जी बिल्कुल सही है, यह इसी के खिलाफ था साथियों फराजी आंदोलन। तो जो 1838 से 1848, 10 साल के लिए चला था ये, ये 1838 से 48 तक ये चला था फराजी आंदोलन। तो यह एक स्वतंत्र प्रेस समर्थक थे और उन्होंने 1823 को नियम, ये जो सॉरी मैं ये अच्छा इधर हो गया थोड़ा, एक मिनट देखते हैं हम लोग फिर से 26वें वाले में। फराजी आंदोलन, फराजी आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इन दोनों कथनों को पढ़कर आपको अच्छे से बताना है सही उत्तर कि कौन सा फराजी आंदोलन के संदर्भ में हमारा उत्तर सही है। तो फराजी आंदोलन साथियों जान लीजिए 1838 से लेकर 10 साल तक चला था, 48 तक। फराजी आंदोलन को याद रखिएगा, 48 तक चला था, ब्रिटिश शासन के खिलाफ पहला करमुक्त अभियान था। तो यही बात इसमें लिखा है, ब्रिटिश सरकार के खिलाफ पहला करमुक्त अभियान था, ये बात सत्य है, ये पहला कथन सही है। दूसरा कथन साथियों जो कह रहा है तो ये, ये जो है सैयद अहमद बरेलवी इस आंदोलन के नेता थे। तो साथियों नहीं, ये सैयद अहमद बरेलवी लिखा है इस आंदोलन के नेता नहीं थे, इस आंदोलन के नेता शरीयतुल्लाह थे, इनका नाम था शरीयतुल्लाह। तो विकल्प नंबर 20 इसका गलत हो गया, तो केवल एक आपका उत्तर होगा ये वाला, ए वाला उत्तर होगा। बहुत अच्छा, आगे देखते हैं हम लोग 27 में। 27 में क्या है, वर्ष 1855 से 57 के बीच जो संथाल विद्रोह हुआ था उसके नेता कौन थे? तो साथियों संथाल विद्रोह के नेता सिंपल सी बात सिद्धो और कान्हो, विकल्प नंबर ए हो जाएगा आपका, सिद्धो और कान्हो थे यह संथाल विद्रोह के नेता के रूप में। बहुत अच्छा, आगे देखते हैं हम लोग 28 वाले में साथियों देखें, हमें कालक्रम से संबंधित दिया है, ऐसे सवाल R O A R O UPPCS जैसे एग्जाम में दबा कर पूछे जाते हैं। तो 28 वाले प्रश्न में हमको सारी चीजें डेट क्लियर रहनी चाहिए थोड़ा सा, तो तभी हम लोग इसको अच्छे से कर पाएंगे। तो साथियों कैसे करेंगे देखते हैं, चलें हम लोग शुरू करते हैं। यहाँ पर देखते हैं कालक्रम में अंतिम में था, तो कालक्रम जो आपको पता रहेगा सबसे अंतिम में कौन थी, तो आत्मीय सभा, सभा का गठन, तो आत्मीय सभा का राजा राम मोहन राय 1814 में, 1814 में आत्मीय सभा का गठन किया था साथियों, ये बात तो आप लोग जानते हैं। वह सामाजिक और राजनीतिक मुद्दों की चर्चा वर्चा से संबंधित। तो आगे चलकर साथियों, यह जो है बंगाल सती विधिनम, सती प्रथा का जो ये था, ये राजा राम मोहन राय से ही के प्रयासों से हुआ था, 1828-29 के आसपास ये हुआ था। ये हो गया। विधवा पुनर्विवाह जो हुआ था ईश्वरचंद्र विद्यासागर के प्रयासों से ये छप्पन के आसपास हुआ था, और वुड डिस्पैच जो हुआ था अठारह सौ चौवन में हुआ था। तो साथियों कौन सा यहाँ पर सबसे अंतिम में आपको लग रहा है? तो वही विधवा पुनर्विवाह अधिनियम वाला विकल्प नंबर सी, यही आपका उत्तर हो जाएगा। बहुत अच्छा, आगे देखते हैं हम लोग उनतीस में क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? इन चारों जोड़ों में तीन सही है, एक सही नहीं है, तो उसी को आपको बताना है साथियों। बहुत ही लाजवाब प्रश्न है। तो आप लोग देखते हैं, सहायक संधि लॉर्ड वेलेजली ने लेकर आया था सत्रह सौ अट्ठानवे में, तो आया था वो, तो ये सही बात है, सहायक संधि लॉर्ड वेलेजली संबंधित है। तो ऐसे समझ लीजिए, वेलेजली कुछ जलेबी टाइप का नाम है इसका, और जलेबी सब आपस में ऐसे सहायक के रूप में जुड़ी रहती है एक दूसरे की सहायता से, तो यही वेलेजली सहायक, ऐसे सोच लीजिएगा दिमाग में तो आपको याद रहेगा। डलहौजी, डलहौजी हड़प नीति लेकर आया था, तो विकल्प नंबर ये जो सी वाला है ए भी सही है, वो हड़प नीति का दूसरा नाम व्यक्तिगत का सिद्धांत है, तो ए भी सही है, ए भी सही है, लेकिन आपसे गलत पूछा है, याद रखिएगा। ये कार्नवालिस जो आया था यह अस्थाई बंदोबस्त लेकर आया था सत्रह सौ तिरानवे में। तो ये साथियों, ये जब हमें क्लियर हो गया ये तीनों बातें सही हैं, तो हमें आंख मूंद कर हमें चौथा पता हो या ना हो उसी को मान लेंगे कि यही गलत होगा, तो विकल्प नंबर ए ही गलत होगा, यही आपका उत्तर हो जाएगा। टीबी मैकाले रिंग फेस की नीति से संबंधित नहीं है साथियों। तो यहाँ पर जो है यह अंग्रेजी शिक्षा की पुरजोर वकालत किए थे, इससे संबंधित है टीबी मैकाले, रिंग फेस नीति से संबंधित यह नहीं है। तो विकल्प नंबर ए ही आपका उत्तर होना चाहिए क्योंकि तीन सही है। आगे देखते हैं हम लोग तीस वाले में, कोल विद्रोह, कोल विद्रोह कब हुआ था? 1831 से 32 के बीच। कोल विद्रोह का सही भौगोलिक स्थान क्या था, यानी कोल विद्रोह कहां पर हुआ था जो 1831-32 के बीच हुआ था? तो साथियों आप लोग को मालूम होगा यहाँ पर जो चार नाम यहाँ पर दिए गए हैं, इन्हीं चारों में से हमें बताना है। यह पूर्वी भारत में हुआ था कोल विद्रोह, विकल्प नंबर बी हो जाएगा। यह पूर्वी भारत, छोटा नागपुर वाला जो झारखंड के आसपास का जो क्षेत्र है तो वहीं पर हुआ था ये। आगे देखते हैं हम लोग इकतीस में, निम्नलिखित में से कौन फारसी भाषा के समाचार पत्र मिरातुल अखबार से संबंधित हैं? तो साथियों मिरातुल अखबार से कौन है? राजा राम मोहन राय। मिरातुल अखबार वही किए थे ये। तो ए वाला यहाँ पर कुछ मिस्टेक हो गया है ए में, तो यहाँ पर और बी सी डी है, तो राजा राम मोहन राय डी वाला उत्तर आपका सही होना चाहिए, इकतीस का डी हो जाएगा। तो ये 1822 में राजा राम मोहन राय, जिन्हें भारत का जो अग्रदूत कहा जाता है, यानी प्रथम नेता, बहुत सारे इनको टाइटल से जाना जाता है, तो मिरातुल अखबार ने निकाला था। यह बंगाली भाषा की तुलना में फारसी में अधिक फेमस हुआ। आगे देखते हैं हम लोग बत्तीस में क्या है। वेलु थम्पी ने, कौन? वेलु थम्पी ने किस राज्य में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह का नेतृत्व किया था? तो किस राज्य में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह का नेतृत्व वेलु थम्पी ने किया था, ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है साथियों। यह किया था त्रावणकोर। त्रावणकोर साथियों यह जो है आज के तेलंगाना के आसपास के ये क्षेत्र है, तो वहीं पर त्रावणकोर में हुआ था ये वेलु थम्पी। तो वर्तमान ये सॉरी ये दक्षिण केरल में हुआ था त्रावणकोर, ये मैंने गलत बोल दिया, वारंगल तेलंगाना का था, तो ये केरल के आसपास के क्षेत्र में है ये। आगे देखते हैं तैंतीस में, तैंतीस में साथियों क्या आपसे पूछ रहे हैं, ये इसमें पूछा जा रहा है वर्ष अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट अधिनियम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो अठारह सौ तिरपन के जो चार्टर एक्ट अंग्रेज लेकर आए थे उससे संबंधित आपको दो कथन दिए गए हैं, अगर आए कौन सा सही है वही आप सही उत्तर को बताना है। तो याद रख लीजिए कभी-कभी आपसे गलत भी पूछ लेगा, गलत उत्तर को बताना है, लेकिन यहाँ सही को बताना है। तो चलिए बताना है, पढ़ेंगे तभी बता पाएंगे। अधिनियम के गवर्नर जनरल की परिषद के विधायी और कार्यकारी कार्यों को पृथक कर दिया, तो ये बात सही है। अधिनियम के ने यानी इस अधिनियम ने अठारह सौ तिरपन चार्टर एक्ट ने गवर्नर जनरल की परिषद के विधायी और कार्यकारी कार्यों को अलग कर दिया था। तो साथियों ये बात सही है, अलग कर दिया था, ये बात बिल्कुल सही है, यानी उसके विधायी और कार्यकारी कार्यों को अलग कर दिया गवर्नर जनरल से। अब गवर्नर जनरल जो पहले विधायिका और कार्यपालिका को एक ही देखता था, इसमें अलगाव हुआ। दूसरा कह रहा है यह पहली बार था जब भारतीय यानी केंद्रीय विधान परिषद में स्थानीय प्रतिनिधित्व आया था। यस, यानी लोकल लोगों को ज्यादा प्रतिनिधित्व दिया गया। तो दोनों बातें सही हैं, विकल्प नंबर सी हो जाएगा हमारा। आगे देखते हैं हम लोग चौंतीस में, तो साथियों यहाँ पर देखें हम लोग क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना कालक्रम में पहली थी? यानी चार घटनाएं हैं। अभी इसी तरह एक प्रश्न और आया था, उसमें सबसे अंतिम में पूछ लिया था वो सती प्रथा वाला। अब इसमें पूछ रहा है कौन सी घटना सबसे पहली थी। तो साथियों यहाँ पर थोड़ा सा हमें जानना पड़ेगा, प्रथम आंग्ल डच युद्ध, प्रथम आंग्ल डच युद्ध कब हुआ था? सोलह सौ बावन से चौवन के बीच। तो इसको मैं थोड़ा सा लिख दे रहा हूं, सोलह सौ बावन से चौवन के बीच ये हुआ था। तो ये बातें हो गई यहाँ पर, और ये हो गया। और ये जो क्या है, दूसरा आंग्ल मराठा युद्ध, तो आंग्ल मराठा युद्ध साथियों यहाँ पर जो लिखा है तो ये हो गया यहाँ पर, और तीसरा युद्ध है ये हो गया। और हम लोग आगे अगर देखें तो तो साथियों हम लोग क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखते हैं। क्या लाजवाब प्रश्न है। बिल्कुल इसी तरह से अभी एक प्रश्न आया था वो सती प्रथा वाला, उसमें कहा था कि अंतिम में कौन सी घटना घटी, लेकिन इसमें आपसे पूछ रहा है इस कालक्रम में चार घटनाएं दिया है और कह रहा है पहली घटना सबसे पहले कौन सी घटी थी। तो साथियों बहुत ही लाजवाब प्रश्न, आपको मालूम है ये सहायक संधि जब ये वेलेजली लेकर आया था तो सबसे पहले हैदराबाद के निजाम ने सहायक संधि स्वीकार कर ली थी सत्रह सौ अट्ठानबे में ही। सत्रह सौ अट्ठानबे में ही सहायक संधि ये जब लेकर आया था लॉर्ड वेलेजली, तो हैदराबाद के निजाम सबसे पहले स्वीकार किया था। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, सबसे पहली सहायक संधि स्वीकार कौन की थी, तो हैदराबाद के निजाम। और यहाँ पर साथियों आंग्ल आंग्ल डच युद्ध, प्रथम आंग्ल डच युद्ध कब हुआ था साथियों, ये आपसे पूछ रहा है, तो यह सोलह सौ बावन में हुआ था। सोलह सौ बावन और चौवन के बीच ये हुआ था। ये, ये जो है ये युद्ध जो हुआ था ये आंग्ल डच युद्ध। हैदर अली की जो मृत्यु हुआ था आप लोग जान, जानते हैं सत्रह सौ अस्सी में जो दूसरा आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था तो उसमें हैदर अली की मृत्यु हो जाती है। और उसके बाद दूसरा आंग्ल मराठा युद्ध होता है साथियों, ये अठारह सौ तीन से पांच के बीच चलता है। तो साथियों देख रहे हैं सारी चीजें अठारह सौ के ये सत्रह सौ अठारह सौ में है, लेकिन ये प्रथम आंग्ल डच युद्ध है ये सोलहवीं ये शताब्दी में है, तो ये सोलह सौ बावन यानी सोलह सौ वाले सन में है। तो विकल्प नंबर बी हो जाएगा आपका उत्तर, यही सबसे पहले घटित हुई थी। पैंतीस में निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने द इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की थी? तो किस व्यक्ति ने इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की थी साथियों? तो आपको मालूम है सुरेंद्र बनर्जी, ये बंगाल के थे, बंगाली। विकल्प नंबर डी हो जाएगा। आगे देखते हैं हम लोग, आगे देखें क्या है हमारा छत्तीस वाले में प्रश्न।
निम्नलिखित में से किस व्यक्तित्व ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के लिए कहा था कि विद्रोह विशुद्ध रूप से एक सैन्य विद्रोह था, न कि ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने का षड्यंत्र। यानी वो कौन से व्यक्ति थे जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन के युद्ध के बारे में कहा कि यह विद्रोह अंग्रेजों को उखाड़ फेंकने का विद्रोह नहीं था, बल्कि यह सिपाहियों का विद्रोह था। यह किसने ऐसा कहा था साथियों? तो ये कहा था जॉन लॉरेंस ने। विकल्प नंबर डी हो जाएगा, सेंट जॉन्स लॉरेंस ने। आगे देखें हम लोग, ये क्वेश्चन नंबर सैंतीस। तो साथियों यहाँ पर क्या लाजवाब प्रश्न दिया है, कहीं न कहीं इसका संबंध भी यूपी स्पेशल से है। तो एक तरफ सूची में कुछ व्यक्तियों के नाम हैं और दूसरी तरफ वो कहाँ के आंदोलन को नेतृत्व कर रहे थे वो स्थान का नाम है। यानी अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उसमें कौन से व्यक्ति कहाँ के लिए आंदोलन का नेतृत्व कर रहे थे ये दिया है। तो साथियों आप लोगों को मालूम है कुंवर सिंह, कुंवर सिंह कहाँ से? बिहार में, आरा में कर रहे थे। तो ऐसे आप समझ जाइएगा, आपके जो एक भोजपुरी वाले हीरो हैं इन्हीं की तरह नाम उनका पवन सिंह है, वो भी बिहार के आरा से हैं। तो पवन, कुंवर ऐसे जोड़ कर लीजिएगा तो आपको याद हो जाएगा। तो ये बिहार चलाएगा कुंवर सिंह। और एक बेगम हजरत महल, ये लखनऊ का आंदोलन कर, लखनऊ में नेतृत्व कर रही थी। नाना साहेब साथियों यह कानपुर में और दिल्ली में बख्त खान। तो इसलिए आपका उत्तर कौन सा यहाँ सेट होना चाहिए, डी वाला एक पर और ए वाला तीन पर। तो विकल्प नंबर आपका सी होना चाहिए, सी हो जाएगा विकल्प नंबर यह ए वाला, तो यही होना चाहिए। सैंतीस का आपका सैंतीस का सी हो जाएगा। बहुत अच्छा, आगे देखते हैं हम लोग अड़तीस में। साथियों अड़तीस में देखते हैं, आधा प्रश्न हमारा यहाँ है, आधा अगले पेज पर है। तो क्या है, कौन सा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तात्कालिक कारण था? तो उस समय तात्कालिक कारण कौन सा था? आप लोगों को मालूम होगा कि वही चर्बी वाला मामला था मंगल सिंह पांडे का, मंगल पांडे का। तो पहला है व्यपगत सिद्धांत के कारण, यानी बहुत से कारण थे, लेकिन उस समय का एक जो चिंगारी उठी वो उसी टूर थी, तो वही चर्बी वाले से। व्यपगत का सिद्धांत जिसके कारण रियासतों को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया, हालांकि ये भी हो सकता है। अब देखें क्या है, अगर सभी दिया होगा तो सभी हो जाएगा। अठारह सौ तिरपन में एक नई बागान प्रणाली के परिणाम स्वरूप भारतीय किसानों की दुर्दशा हुई थी। तो हम अगले पेज पर देखते हैं।
क्या है यहाँ पर देखते हैं, क्या प्राच्य शिक्षा के स्थान पर पश्चिमी शिक्षा को संस्कृति की शुरुआत नई शुरू की गई एनफील्ड राइफल में ग्रीस कारतूस का उपयोग, यस यही वाला होना चाहिए। हालाँकि कहीं न कहीं सब ही होगा, अगर यहाँ पर सभी उपर्युक्त सभी दिया होता तो भी हो सकता था, क्योंकि बहुत सारी घटनाओं का ये उपज था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, लेकिन उस समय एनफील्ड राइफल का तात्कालिक कारण था। उसमें अफवाह उड़ा था कि ये सुअर की चर्बी, गाय की चर्बी वाला मामला वही। तो आगे देखें हम लोग, यह उनतालीस में क्या है हमारा, उनतालीस में, उनतालीस में साथियों एक तरफ आपको दिया है कौन सा राज्य और दूसरी तरफ उसका विलय दिया है। तो किस राज्य का विलय कब किया गया, तो आप लोगों को मालूम है सतारा का सबसे पहले विलय किया गया था, सतारा का विलय। तो कौन सा सही सुमेलित है, यानी तीन गलत होंगे यहाँ पर, यहाँ पर साथियों तीन गलत होंगे, एक ही सही है, तो उसी सही को बताना है। तो ये जो सतारा का विलय सबसे पहले हुआ था व्यपगत सिद्धांत के, यानी डलहौजी ने जो हड़प नीति लाया था, कह रहा था कि यानी जिसको कोई अपना बच्चा, जिस राजा के पास कोई अपना बच्चा नहीं है तो उसका राजपाट हम ले लेंगे, गोद लिया हुआ बच्चा मान्य नहीं होगा। तो यही थी हड़प नीति का एक सिद्धांत जो डलहौजी लेकर आया था। डलहौजी कब आया था साथियों? उसी काल में रेलगाड़ी चली थी 1848 से और 1856 तक था वो, इसको याद रखिएगा। तो सतारा सबसे पहले विलय किया गया था 1848 में ही, तो ये, ये तो उसी समय विलय हो गया था इसका। और आगे साथियों आप लोग को मालूम है यहाँ पर, और जो हमारा एक तरह का ये दे दिया है, ये विलय का सही सुमेलित बताना है। तो सही सुमेलित साथियों यहाँ पर हमारा सतारा तो गलत दे दिया है, संभलपुर ये भी यहाँ पर गलत है, उदयपुर जो है बावन ये सही है। तो विकल्प नंबर, तो यहाँ पर साथियों ये उदयपुर भी सही है यहाँ पर बावन, झांसी भी चौवन ये सही है। तो यहाँ पर गलत क्या होना चाहिए, अड़तालीस में सतारा का, संभलपुर में पचास हुआ था, ये भी सही है। और साथियों यहाँ पर जो उदयपुर का बावन में हुआ था, झांसी का चौवन में हुआ था। तो साथियों हमें लगता है ये क्वेश्चन में ऐसा रहना चाहिए था कौन सा सुमेलित नहीं है, क्योंकि यहाँ पर तीन सुमेलित सही हैं, यही सतारा वाला नहीं है, तो यही उत्तर होना चाहिए, यहाँ पर नहीं देना चाहिए था। यानी कौन सा सुमेलित नहीं है, तो सतारा वाला सुमेलित नहीं है, सतारा वाला <clears throat> छप्पन की जगह अड़तालीस होना चाहिए था। तो चालीस में हम लोग देखते हैं, तो साथियों चालीस में हमारा क्या कह रहा है, बहुत अच्छा प्रश्न है, एक मिनट।
तो साथियों 40 में क्या पूछ रहे हैं? भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन, भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के संदर्भ में दो कथन हैं और दोनों कथनों को पढ़कर सही उत्तर देना है। तो चलें पढ़ेंगे तब हम दे पाएंगे। भारत स-, भारत पर अधिकतर सेक्रेटरी ऑफ इंडिया, भारत पर अधिकार, सॉरी, भारत पर अधिकार सेक्रेटरी ऑफ इंडिया द्वारा एक परिषद की सहायता से प्राप्त किया जाता था। भारत पर ये सेक्रेटरी ऑफ इंडिया को साथियों उस समय भारत का मंत्री कहा जाता था। तो भारत पर शासन करने की शक्ति ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश क्राउन को हस्तांतरित करना, यस, इसी समय जब हुआ सत्तावन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, तो कंपनी से शासन छीनकर जो है ब्रिटिश क्राउन को दे दिया गया। तो यहाँ पर दोनों बातें सही हैं, सी होना चाहिए उत्तर, विकल्प नंबर सी। आगे देखें 41 में हम लोग मैचिंग वाले प्रश्न हैं। मैचिंग वाले प्रश्न हम लोगों का गलत नहीं होना चाहिए साथियों, क्योंकि बहुत लाजवाब प्रश्न होते हैं ये। थोड़ी सी जानकारी में हम लोग उत्तर निकाल लेंगे। तो सूची एक, सूची दो, इन दोनों सूचियों को मिलाकर देखिए कौन सा हमारा सेट हो रहा है। तो साथियों यहाँ पर देखना पड़ेगा हमें कौन सा हमारा उत्तर यहाँ पर बन रहा है, उसी हिसाब से हम लोग करेंगे। तो साथियों लाइसेंसिंग अधिनियम अठारह सौ सत्तावन में आया था। तो लाइसेंसिंग अधिनियम अठारह सौ सत्तावन में। प्रेस और पुस्तक का रजिस्ट्रीकरण अधिनियम कब आया था साथियों? सड़सठ में, इसके 10 साल बाद ये सड़सठ में आया था। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट कब आया था साथियों? आप लोगों को मालूम है, 78 में आया था। कि अब देसी, इसके माध्यम से जो कह रहा था कि वर्नाकुलर प्रेस एक्ट कौन लेकर आया था? लॉर्ड लिटन। लिटन कह रहा था कि भाई अब देसी भाषा में समाचार पत्र नहीं छपेंगे। 78 में लेकर आया था कि अब समाचार केवल अंग्रेजी में छपेंगे। ऐसा इसलिए कहा क्योंकि अंग्रेजी में छपेगा तो उसे कम लोग पढ़ेंगे, अंग्रेजों की जो उस समय की जो लूट थी उसको कम लोग समझ पाएंगे, तो इसलिए लाया था। तो हालांकि अठारह सौ बयासी में लॉर्ड रिपन ने उसको हटा दिया। और अगला तो है हमारा कौन है, एक ही बचा है, ये भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम, ये हो जाएगा। तो हमारा कौन सा उत्तर बना? ए वाला 3 पर गया, बी वाला 4 पर गया, सी वाला 2 पर, डी वाला 1 पर, तो बी होना चाहिए उत्तर। तो विकल्प नंबर बी हो जाएगा हमारा बी। आगे चलें, आगे साथियों क्या है, 42 में देखते हैं क्या है। प्रथम अकाल आयोग, जो प्रथम अकाल आयोग का गठन हुआ था साथियों 1878 से 80 के बीच, इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो साथियों इसकी अध्यक्षता जो किसने किया था ये आपसे पूछ रहा है। प्रथम अकाल आयोग की अध्यक्षता किसने किया था? तो स्ट्रेची ने किया था, रिचर्ड स्ट्रेची, विकल्प नंबर ए।
आगे देखते हैं तिरालीस में क्या है। तो तिरालीस में साथियों कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी घटना लॉर्ड लिटन के कार्यकाल के दौरान घटित नहीं हुई थी। वही लॉर्ड लिटन जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लेकर आया था। तो साथियों उसी के संबंध में कौन सी घटना उससे संबंधित नहीं है, तो ये आपको बताना है। तो संपूर्ण ब्रिटिश भारत एक ही नमक कर के अधीन था, ये बात तो सत्य है, ये रहा था लॉर्ड लिटन के शासनकाल में। और सांविधिक सिविल सेवा केवल भारतीयों के लिए स्थापित की गई। न्यायपालिका में भेदभाव को समाप्त करने के लिए इल्बर्ट बिल वित्त प्रस्तुत किया गया। तो साथियों नहीं, तो ये घटना साथियों इल्बर्ट बिल विवाद जो था वो लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में आया था, यानी कि मतलब अंग्रेज जो भारतीय जज थे वो अंग्रेजों को भी सुनवाई कर सके, इसलिए इल्बर्ट बिल आया था, जिसको लेकर आया था लॉर्ड रिपन ने। तो ये नहीं था, विकल्प सी ही आपका गलत है, तो ये आपका उत्तर हो जाएगा। चौवालीस में, चौवालीस में साथियों आपसे क्या पूछ रहे हैं, लॉर्ड रिपन के संदर्भ में, लॉर्ड रिपन वही जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को रद्द किया था वही, तो लॉर्ड रिपन निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है लॉर्ड रिपन के संदर्भ में? कथन एक दिया है और कथन दो यहाँ पर दिया है, वो थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया है, तो चलें पढ़ें। उनके कार्यकाल के दौरान भारत में शैक्षणिक प्रणाली के कामकाज की समीक्षा करने के लिए हंटर आयोग की स्थापना की गई थी। तो साथियों हंटर आयोग आप लोग को मालूम है अठारह सौ बयासी में ही हंटर आयोग की स्थापना की गई थी और अठारह सौ बयासी में ही लॉर्ड रिपन आया था। तो ये बिल्कुल सही, ये पहला वाला तो आपके लिए सही है, तो पहला सही हो जाएगा आपके लिए। और आगे देखते हैं ये दूसरा वाला क्या है, नियंत्रण उसके हिंदू शासक को वापस करने के लिए जिम्मेदार था। तो ये भी क्वेश्चन तो ये आधा है, तो फिलहाल उसके हिंदू शासक को वापस करने की जिम्मेदारी थी, ऐसा कुछ भी प्रावधान था। तो विकल्प नंबर सी हो जाए, पहला तो सही है, अगर दूसर का पूरा होता तो दूसर का यहाँ क्लियर नहीं हो रहा है ये क्या है। तो फिलहाल एक तो कंफर्म है सही है और क्लियर नहीं हो रहा है दूसरा क्या है, तो या तो ए होगा या तो सी होगा। तो आगे देखते हैं हम लोग, इसको देख लीजिएगा आप लोग, क्योंकि पहला केवल सत्य है। आगे देख ले हम लोग पैंतालीस में, वर्ष 1902 में 1902 में नियुक्त फ्रेजर आयोग किससे संबंधित था? तो साथियों ये फ्रेजर आयोग था, यहाँ पर वो लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में आया था। ये फ्रेजर आयोग, फ्रेजर आयोग साथियों पुलिस सुधार से संबंधित था, तो विकल्प नंबर ए हो जाएगा, पुलिस सुधार संबंधित कौन, कर्जन के शासनकाल में, वही जो बंगाल का विभाजन किया था। आगे देखें छियालीस में आधा प्रश्न आगे है, कलकत्ता निगम अधिनियम अठारह में के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो 1899 के संदर्भ में कौन सा ये कथन सही है कलकत्ता अधिनियम? तो इस अधिनियम ने नामांकित अधिकारियों की संख्या में वृद्धि की एवं निर्वाचित विधायिकाओं की संख्या कम कर दी। तो साथियों यही सही है, ये अधिकारियों की संख्या वृद्धि की और निर्वाचित विधायिकाओं की संख्या कम कर दी, तो यही बात सत्य है यहाँ। तो आगे देखते हैं हम लोग, तो केवल एक ही सही है, ये वाली। आगे देखें तो छियालीस हम लोग देख लिए, सैतालीस देखना है। तो सैतालीस में, तो साथियों सैतालीस में हमें क्या कह रहे हैं, स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी दयानंद सरस्वती के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो स्वामी दयानंद सरस्वती के संबंध में साथियों कौन सी बात सही नहीं है वो आपको बताना है। तो साथियों आपको मालूम है, लाला यहाँ पर जो दिया है, लाला लाजपत राय ने वैदिक मूल्यों की अवहेलना की और स्वामी दयानंद सिद्धांतों का विरोध किया। तो नहीं साथियों, स्वामी दयानंद सिद्धांतों का विरोध कहाँ किए थे? लाला लाजपत राय ने स्वामी दयानंद के प्रबल समर्थक थे। तो यहाँ पर यही बात गलत हो गई, ये बात सबको मालूम है। तो यही चीज गलत है यहाँ पर, क्योंकि वो विरोधी नहीं, उनके समर्थक थे। तो यही बात गलत है, यही उत्तर होगा। बाकी आपको आता है कि नहीं आता है उससे नहीं मतलब, ये होती है उत्तर निकालने का। तो बाकी सब सही है, इसके बारे में पढ़ लीजिएगा। अठारह सौ पचहत्तर में बॉम्बे में आर्य समाज की स्थापना हुई। हिंदुओं को वापस लाने के लिए शुद्धि आंदोलन को लोकप्रिय बनाया, जो दूसरे धर्म में धर्मांतरित हो गए थे। उन्होंने सत्यार्थ प्रकाश नामक पुस्तक लिखी जिनमें उनके विचार सम्मिलित थे। ये सब सही है, भी गलत है। अड़तालीस में, अड़तालीस में क्या है, फ्रांसिस्को डी अल्मीडा, यह पहला पुर्तगाली गवर्नर है। इसी के संदर्भ में कौन सी बातें सही हैं यही आपको बताना है। तो वह पुर्तगाल के राजा द्वारा दस वर्ष की अवधि के लिए पुर्तगाली गवर्नर था। तो साथियों ये पुर्तगाली गवर्नर था, इसको मैंने पहले बताया। तो दस वर्ष के लिए नहीं था साथियों, पंद्रह सौ पाँच में आया था और तीन वर्ष के कार्यकाल के लिए आया था। तो दस वर्ष के लिए नहीं, तीन वर्ष के लिए पंद्रह सौ पाँच में आया था ये, तो ये गलत हो जाएगा। दूसरा क्या है, वह कार्टेज प्रणाली का अग्रणी था। तो कार्टेज प्रणाली का वो अग्रणी था, यस, विकल्प नंबर दो हो जाएगा, ये सत्य है। आगे देखें उनचास में, उनचास में क्या है? अल्फांसो डी अल्बुकर्क। साथियों, ये पुर्तगालियों का जो वास्तविक संस्थापक पुर्तगाल, या जो पुर्तगाली कंपनी थी भारत में जो सबसे पहले आई थी, उसका वास्तविक यही को माना जाता है अल्बुकर्क को। तो अल्फांसो डी अल्बुकर्क के संदर्भ में कौन से कथन सही हैं? तो उसके द्वारा गोवा का अधिग्रहण सिकंदर के महान के बाद किसी यूरोपीय शक्ति द्वारा भारतीय क्षेत्र पर अधिग्रहण किए जाने का उदाहरण था। तो साथियों, ये तो सच है कि वही अल्बुकर्क ने गोवा पर अधिकार किया था 1510 में। तो ये बात तो सही है। तो उनचास का ये पहली वाली तो बात सही हो गई आपकी। दूसरी क्या, उन्होंने सती प्रथा को समाप्त कर दिया। तो यस, सती प्रथा को भी उन्होंने उस समय समाप्त करने का प्रयास किया था। हालाँकि वास्तविक रूप से जो समाप्त हुआ वो तो अठारह सौ अठारह उनतीस में समाप्त हुआ। तो ये दोनों बातें सही हैं, तो विकल्प नंबर सी हो जाएगा उनचास का सी। तो हम लोग अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर पचास। पचास में क्या है? ईस्ट इंडिया कंपनी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो ईस्ट इंडिया कंपनी के संदर्भ में दो कथन है, दोनों कथनों को पढ़कर सही उत्तर देना है। तो गोलकुंडा के सुल्तान के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को जारी किया गया फरमान सुनहरा फरमान के रूप में जाना जाता है। तो साथियों यस, ये बात सत्य है, सुनहरा फरमान। फर्रुख सियार द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को जारी फरमान को कंपनी का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। यस, फर्रुख सियार साथियों यही जिसका जो अंग्रे, अंग्रेजी डॉक्टर ने इसका एक इलाज कर दिया था, एक सर्जरी कर दी थी नॉर्मल, तो उसी के लिए खुश होकर वो उनको जो है सारे बहुत सारे जो है रियायत दे दी। तो इसीलिए कंपनी का मैग्ना कार्टा कहा जाता है, बिना चुंगी लगाए व्यापार करना ये सब। तो दोनों बातें यहाँ सही हैं, पचास का सी हो जाएगा। आगे देखते हैं हम लोग, तो यहाँ कुछ घटनाएँ दी गई हैं आपको इक्यावन वाले में। इन घटनाओं को अच्छे से पढ़कर आप बताइए कौन सी घटना ये कालक्रम में सजाना, यानी सबसे पहले कौन घटना, उसके बाद उसके बाद ये कालक्रम में हमें सेट करना है। तो साथियों यहाँ पर हमें जो लिखा है ये जो है हमें कालक्रम में सजाना है। तो वांडीवास का युद्ध, तो साथियों ये वांडीवास के युद्ध के बारे में हम लोगों को मालूम है। तो वांडीवास का युद्ध कब हुआ था? कर्नाटक के तीसरे युद्ध में। कर्नाटक का तीसरा युद्ध कब हुआ था? कर्नाटक युद्ध मतलब अंग्रेज और फ्रांसीसियों का युद्ध। तो अंग्रेज और फ्रांसीसियों का युद्ध हुआ था ये 1760 को, 1760 इसी में ये वांडीवास का युद्ध हुआ था द्वितीय कर्नाटक युद्ध में। और यहाँ पर एक पोर्टोनोवा का युद्ध हुआ था साथियों। पोर्टोनोवा का युद्ध सत्रह सौ इक्यासी के आसपास हुआ था।
और हुगली का युद्ध। हुगली का युद्ध साथियों आप लोग जानते हैं सत्रह सौ उनसठ को सात वर्ष के दौरान हुआ था ये चिनसुरा के पास। तो सत्रह सौ उनसठ तो ये हो गया हुगली का युद्ध। और एक हमारा बचा है अंबुर का युद्ध। अंबुर का युद्ध कब हुआ था साथियों? यह अंबुर का युद्ध युद्ध जो हुआ था वो लगभग सत्रह सौ उनचास के आसपास हुआ था ये, सत्रह सौ उनचास के आसपास। तो आप लोग जान गए होंगे अब हमारा कौन सा सेट बनने वाला है। तो सबसे पहले कौन इसमें हुआ रहा होगा, इसको ध्यान दीजिए आप। तो सबसे पहले यही सत्रह सौ उनचास वाला, फिर उनसठ वाला, फिर साठ वाला, फिर इक्यासी वाला। तो उनचास वाला यानी तीन सबसे पहले रहना चाहिए। तो चलिए यहाँ पर तीन सबसे पहले है, तो हमें बिना ज्यादा मेहनत नहीं करना पड़ा, हमें पता लग गया यही उत्तर होगा। तीन सबसे पहले और दो सबसे अंतिम में होगा यही, यानी क्योंकि ये इक्यासी में है तो दो सबसे बाद में और तीन सबसे पहले, तो बी उत्तर होगा। बावन में राजस्व निपटान की इजारा प्रणाली का प्रथम बार निम्नलिखित में से किस शासक के शासनकाल में शुरू की गई थी? तो राजस्व निपटान की इजारा प्रणाली प्रथम बार किस शासक के शासनकाल में शुरू किया गया था साथियों? तो ये शुरू किया गया था जहां दारा शाह, विकल्प नंबर बी। जब औरंगजेब का, जब मुगल साम्राज्य पतन की ओर जा रहा था तो उसी में ये जहां दारा शाह शासक बना था। आगे देखते हैं हम लोग, यह दिया है हमें सूची वाला, मिलान वाला है। मिलान वाले प्रश्न अच्छे होते हैं, खास करके RO/ARO या UPPCS में खूब पूछे जाते हैं। तो तिरपन में साथियों यह कुछ दिया है, एक क्षेत्रों के नाम दिया है, दूसरी तरफ उसके शासकों के नाम, तो हमें मिलाना है वही उसी बात को। तो यहाँ पर देखें अवध, अवध का नवाब इसमें कौन रहा होगा साथियों? मुर्शिद कुली खान। तो यहाँ पर ये हो जाएगा, हमें मालूम है मुर्शिद कुली खान ये अवध का नवाब था, तो ये हो जाएगा साथियों यहाँ पर तीन पर आ जाएगा, ए वाला तीन पर होना चाहिए, तो ए तीन पर कहाँ है? तो यहाँ है, तो यही आपका उत्तर होना चाहिए। ये जो ये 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 सॉरी, ये तो मैं निजाम पे लगा, तभी तो मैं कह रहा हूँ कहाँ से ये गलती हो गई, बोल रहा हूँ सही लेकिन लगा रहा हूँ गलत मैं। तो अवध जो है मुर्शिद कुली खान संबंधित है, तो ए वाला दो पर होना चाहिए, तो सॉरी यहाँ पर देख रहे हैं आप लोग, तो ये दो यहीं पर है, केवल यही, तो आपका बी उत्तर हो जाएगा, विकल्प नंबर बी। तो और आप लोग जानते हैं निजाम ये हैदराबाद से संबंधित थे, इस, इसको भी आपको मालूम चल गया, दो तीन पर होगा। और बंगाल में कौन थे? बुरहान उल मुल्क, और केरल के मार्तंड वर्मा। तो ये सब सही है, विकल्प बी आपका सेट बन रहा है।
तो यहाँ देखिए क्या है, करनाल का प्रसिद्ध युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? तो करनाल का प्रसिद्ध युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? तो ये आपको बताना है। तो सत्रह में करनाल युद्ध का प्रसिद्ध फारसी राजा सैन्य नेता नादिर शाह के लिए एक तरह की जीत थी। तो यही विकल्प नंबर आपका करनाल का युद्ध कब हुआ था इसको जान लिया, सत्रह सौ उनतालीस में हुआ था। और किसके बीच, किसके बीच हुआ था साथियों? ये नादिर शाह और मोहम्मद शाह के बीच। विकल्प नंबर ए हो जाएगा। पचपन में यहाँ पर फिर वही कालक्रम में सजाने के दिया है। निम्नलिखित यात्रियों के शासनकाल पर विचार कीजिए। कुछ यात्री, विदेशी यात्री जो भारत की यात्रा पर आए थे, वो कौन आए, कब आए थे, उनका कालक्रम बताना है। पहले कौन आया, उसके बाद कौन आया, उसके बाद कौन आया। तो साथियों यहाँ पर हमें बताना है, यहाँ पर विलियम हॉकिंस दिया है। तो सबसे पहले यही जहांगीर के शासनकाल में आया था, तो 1609 में आया था ये, 1609 में ये आया था, हाँक कर गया था। तो उसके बाद कौन सा था साथियों? ये थॉमस रो आया था, रो कर जो है इंडस्ट्री लगवा लिया था जहांगीर से, तो फारसी में बात उत किया था। तो 1615 में, इसके छह साल बाद आया था। तो ये हो गया। और यहाँ पर साथियों जॉन सुरमन, ये जॉन सुरमन जो था ये कब आया था? 1715 में ही आया था, यानी इसके 100 साल बाद 1715 में आया था। और विलियम नॉरिस, तो ये विलियम नॉरिस कब आया था? 1701 में आया था ये, 1701 में। तो आपका कौन सा सेट तैयार हो रहा है? सबसे पहले कौन? यही विलियम हॉकिंस वाला। उसके बाद ये 1600 में है, यानी एक तीन, एक तीन यानी यहाँ है, एक तीन यहाँ है, तो यानी या तो उत्तर ये होगा या तो ये होगा, ये दोनों तो कट गए। अब देखिए कौन होगा, ये 1715 यानी अब ये चौथा होगा क्योंकि ये 1701 है, फिर ये है दूसरा होगा, यानी चौथा दूसरा, तो यानी ये गलत हो गया, ये ही आपका उत्तर सी वाला होगा। आगे चले हम लोग, तो क्या है यहाँ छप्पन में, मराठा प्रशासन के अधीन कौन सी सबसे निचली इकाई थी, यानी सबसे छोटी इकाई कौन थी, तो यहाँ पर यह बताना है। तो साथियों मराठा प्रशासन में मौजा यानी कई गांवों को मिलाकर, यानी दो चार कई गांवों के समूह को मौजा कहा जाता है, और कई मौजा का समूह को परगना कहा जाता है फिर तरफ, यानी सबसे बड़ा प्रांत होता है और इसमें सबसे छोटा मौजा। तो विकल्प नंबर ए होगा। हमारे दादा उदा भी मौजा को ही या मतलब बोलते हैं, उनके मुंह से ये सुनने को मिलता है मौजा। आगे देखते हैं हम लोग, सत्तावन में, ये तो छप्पन था और ये सत्तावन है हमारा, यहाँ पर ये दिया नहीं है लेकिन सत्तावन है। जामदार शब्द को किस नाम से जाना जाता है? जामदार, तो जामदार शब्द को किस नाम से जाना जाता है इसमें आपको बताना है। तो साथियों ये जो कोषाध्यक्ष होता था उसे जामदार के नाम से जाना जाता था। तो जामदार कोषाध्यक्ष एक भूमि का जो धारक होता है इसे भूमिया कहा जाता था। और लेखा परीक्षक को आप लोग जानते हैं, ये लेखा परीक्षक को भी कुछ इस तरह के नाम थे। और किले का जो प्रभारी होता था तो यहाँ पर वो भी नहीं दिया है, लेकिन इसे जानिए जामदार कोषाध्यक्ष। अट्ठावन में यहाँ देखें हम लोग सबसे पहले क्या है, अट्ठावन में क्या दिया है, घटनाओं के कालक्रम। ये घटनाओं के शासन काल पर विचार करना है और उन्हें कालक्रम में व्यवस्थित करना है। तो कुछ घटनाएँ हैं उनको जो है हमें अच्छे से सेट करना है। सबसे पहले कौन घटी, उसके बाद कौन घटी, उसके बाद कौन घटी। तो सूरत में ईस्ट इंडिया कंपनी का अस्थायी कारखाना स्थापित किया गया तो विलियम हॉकिंस के समय। तो 1813 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने सूरत में ये जो है अस्थायी कारखाना बनाया। तो 1600 मतलब 1613 में, 1613 में बनाया था। और साथियों कंपनी ने पूर्वी भारत में बालासोर में अपना पहला कारखाना जो बनाया था, तो बालासोर में कारखाना जो बनाया था, बालासोर कहाँ है? ओडिशा में है। तो 1633 हो जाएगा ये, 1633 हो जाएगा। और कंपनी ने दक्षिण भारत यानी मसूलीपट्टनम में पहला अस्थायी कारखाना जो बनाया था वो कहाँ बनाया था? 1616 में, 1616 में बनाया था। और ब्रिटिश राजा चार्ल्स द्वितीय को दहेज के रूप में बॉम्बे दिया गया था। तो यस, क्योंकि अपनी बिटिया से शादी किए एक पुर्तगाली राजा से, और पुर्तगाली राजा ने किया था अंग्रेजी से, तो ब्रिटिशों को दे दिया था। तो कब दिया था साथियों? सोलह सौ बासठ में। तो सोलह सौ बासठ में दिया था। तो इससे आप लोग समझ गए होंगे। अब हमें कौन सा सेट हमारा तैयार हो रहा है? तेरह, पहले सोलह सौ तेरह आएगा पहला वाला, फिर ये तीसरा आना चाहिए, सोलह आना चाहिए। तो पहला, तीसरा और अंत में, सबसे अंत में ये चौथा। यस, ये वाला कथन आपका सेट होगा। आगे देखें हम लोग उनसठ में, कथन कारण वाला सवाल है और कथन कारण वाले सवाल हमारे बहुत पूछे जाते हैं इस समय। तो एक तरफ यहाँ पर कथन दे दिया है और यहाँ पर कारण है, तो वही कहकर हमें सही उत्तर देना है यहाँ पर। तो सही उत्तर चलिए दीजिए, आप कैसे देंगे सही उत्तर? तो साथियों यहाँ पर हमें क्या कह रहा है, पहले वाले में British East India Company Bharat में सफल रही जबकि फ्रांसीसी असफल रहे। सबको मालूम है साथियों, इसमें कोई डाउट नहीं है, अंग्रेज सफल रहे, बाकी सबको फेल कर दिए, भगा दिए वो लोग। और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी एक निजी उद्यम थी और नौसेना फ्रांसीसी सेना से अधिक मजबूत थी। तो साथियों यही बात, ये भी बात सही है, यानी सफल क्यों रही, क्योंकि उसका ये कारण वाला बातें सही थे, तो ये एक सही है और उसका ये जो कारण है वो भी सही है, यानी वो व्याख्या भी सही कर रहा है, ये सही है, आपके डी वाला हो जाएगा। साठ में निम्नलिखित में से किस मुगल शासक के शासनकाल के दौरान प्लासी का युद्ध हुआ था? तो प्लासी का युद्ध साथियों किसके शासनकाल में हुआ था, ये अब आपको बताना है साठवें वाले में। तो प्लासी का युद्ध आप लोग जानते हैं सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था। पलासी का युद्ध ये हुआ था आलमगीर द्वितीय उस समय जो है मुगल शासक थे। तो विकल्प नंबर सी हो जाएगा, आलमगीर द्वितीय। तो अंत में जो है ये भी जब बक्सर का युद्ध हुआ था सत्रह सौ चौसठ में, तो जो त्रिगुट सेना बनी थी जो है उसमें ये भी थे आलमगीर, जो बाद में इलाहाबाद संधि के माध्यम से अंग्रेजों से मिल गए। इकसठ में निम्नलिखित में से किसने फ्रांसीसी प्रशासक डुप्ले को नवाब की उपाधि प्रदान की? तो किसने फ्रांसीसी शासक डुप्ले को नवाब की उपाधि दिया था? तो साथियों मुजफ्फर जंग ने दिया था, विकल्प नंबर ए। आगे देखते हैं बासठ में। बासठ में क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी लड़ाई ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा भारत में अपने यूरोपियों, यूरोपीय पद्धतियों के खिलाफ लड़ा गया अंतिम युद्ध था? तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा भारत में अपने अन्य यूरोपीय जो प्रतिद्वंदी थे उनके खिलाफ कौन सा अंतिम युद्ध लड़ा था अंग्रेजों ने, ये आपको बताना है। तो अंग्रेजों ने जो अंतिम युद्ध अन्य अपने यूरोपियों से लड़ा वो था साथियों वांडीवास का युद्ध, विकल्प नंबर बी वांडीवास का युद्ध अभी आया था, ये वही जो कर्नाटक युद्ध चल रहा था, सेकंड कर्नाटक युद्ध, उसी में 1760 में तमिलनाडु में हुआ था। अंग्रेजों फ्रांसीसियों के बीच अंग्रेज जीत गए, उस समय फ्रांसीसियों का वर्चस्व समाप्त हुआ। आगे देखें, मराठा प्रशासन के संदर्भ में दो कथन है और दोनों कथनों को पढ़कर सही उत्तर देना है। सही उत्तर देना है, याद रखिएगा। तो अष्टप्रधान को उनकी सेवाओं के बदले जागीर दी जाती थी। तो अष्टप्रधान, उसमें आठ मंत्री रहते थे, ये शिवाजी के समय था, ऐसा बनाया गया था, तो ऐसा किया गया था। और क्वेश्चन देखें हमारा कहाँ है, आधा आधा यहाँ है। तो क्या कह रहा है, मराठा शासन के संदर्भ में कौन सा कथन हमारा सही है? तो कौन सा कथन सही अच्छा पूछ रहा है, तो कौन सही है? तो अष्टप्रधान को उनकी सेवाओं के बदले जागीर दी जाती थी। तो साथियों नहीं, ये बात गलत है। तो उनको जागीर नहीं दी जाती थी बल्कि नगद वेतन दिया जाता था, तो ये बात गलत हो गई। अष्टप्रधान के सभी अधिकारियों की अपेक्षा की जाती थी कि वे राज्य द्वारा आवश्यकता पड़ने पर सैन्य अभियानों में भाग लें, तो ये भी गलत बात है, ऐसा भी नहीं था। तो विकल्प नंबर हमारा कोई सही नहीं होगा। विकल्प नंबर सही विकल्प चुनना है तो सही इसमें कोई नहीं है, न तो एक न तो दो। तो तिरसठ हमारा डी हो गया। चौसठ देखते हैं, चौसठ में क्या है साथियों, निम्नलिखित में से कौन सा राजदूत औरंगजेब द्वारा दक्कन में शिवाजी के प्रभाव को दबाने कुचलने के लिए नहीं भेजा था? तो कौन सा राजदूत औरंगजेब के द्वारा दक्कन में शिवाजी के प्रभाव को दबाने के लिए नहीं भेजा गया था? तो साथियों औरंगजेब ने, आप लोग याद रखिएगा, शाइस्ता खान को भी भेजा था, किसको नहीं भेजा था ना, कुचलने के लिए नहीं भेजा गया। तो यहाँ पर साथियों अफजल खान को तो भेजा था उन्होंने, मिर्जा जयसिंह को भी भेजा था, तो उपर्युक्त में से कोई नहीं, ये होना चाहिए उत्तर। फिलहाल आप लोग एक बार देख लीजिएगा, यही उत्तर होगा। आगे देखते हैं हम लोग तिरपन में, निम्नलिखित में से किसने क्रिप्स मिशन के प्रस्तावों को एक पोस्ट डेटेड चेक कहा? तो क्रिप्स मिशन प्रस्ताव जो आया था साथियों 1942 में, तो पोस्ट डेटेड चेक किसने कहा था? तो यह ये कहा था महात्मा गांधी जी ने। विकल्प नंबर डी हो जाएगा हमारा, पैंसठ का डी हो जाएगा हमारा। और इसमें जो है नेहरू जी भी इसी बात को कहे थे, इसमें कुछ आगे जोड़ दिए थे, कहे थे कि जिसका बैंक पतन की ओर है उसका पोस्ट डेटेड चेक है। तो दोनों बातें आ जाएं तो नेहरू और केवल इतना रहे तो गांधी जी।
स्वदेशी आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित में से किसने स्वदेश गीतान, गीतांगल लिखा था? तो स्वदेशी आंदोलन के संदर्भ में किसने स्वदेश गीतांगल ये किसने लिखा था साथियों? तो ये बताना है हमें। तो ये लिखे थे रामलिंग आदिगल, विकल्प नंबर सी। आगे देखें हम लोग सड़सठ में। तो सड़सठ में क्या है? तो थोड़ा सा सेट करना पड़ेगा। भारतीय इतिहास के संदर्भ में 1909 के भारतीय परिषद अधिनियम निम्नलिखित संबंध पर कौन से कथन सही हैं? तो आप लोग को मालूम होना चाहिए, जो भारतीय परिषद अधिनियम आया था, वो भारत शासन अधिनियम 1909 वाले में, इसी में मुसलमानों को अलग जो है चुनावी प्रतिनिधित्व दिया गया था कि अब मुसलमान खड़े होंगे तो उनको केवल मुसलमान ही वोट देंगे। तो साथियों, ये जो था इसके संदर्भ में बात कर रहा है, पहला वाला क्या हो जाएगा? सच्चिदानंद सिन्हा को वायसराय कार्यकारिणी परिषद में पहले भारतीय के रूप में नियुक्त किया गया था। तो साथियों, ये बात गलत है, क्योंकि भारत ने परिषदों के ये संबंध में यह जो सच्चिदानंद को नहीं चुना गया था, इतना तो वो मैं बता है, ये गलत हो जाएगा, ये गलत है। तो वायसराय कार्यकारिणी की नियुक्ति सत्येंद्र सिन्हा को चुना गया था साथ, हाँ सत्येंद्र सिन्हा को, सच्चिदा सिन्हा, सच्चिदानंद सिन्हा को नहीं, तो ये गलत हो गया। दूसरा क्या है, प्रस्ताव पारित करने और प्रश्न पूछने के लिए विधायिकाओं की शक्ति बढ़ा दी गई थी, संपूर्ण बजट में मतदान योग्य बनाया गया। नहीं साथियों, इतना नहीं था, ये 21 में थोड़ा बहुत झलकने लगा था, 19 वाले में, 1919 वाले में, तो ये भी गलत है, तो विकल्प नंबर डी हो जाएगा हमारा। आगे देखते हैं, यहाँ पर हमारा जो 68 वाला है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस निम्नलिखित में से किस सत्र के दौरान अखिल भारतीय युवा कांग्रेस अस्तित्व में आई थी? तो कांग्रेस के किस सत्र के दौरान ये ऑल इंडिया युवा कांग्रेस अस्तित्व में आई थी, इसको हमें बताना है अड़सठ वाले में। तो साथियों, कलकत्ता अधिवेशन अठारह सौ उन्नीस सौ अट्ठाईस वाले में ये आया था, विकल्प नंबर बी हो जाएगा। आगे देखें, निम्नलिखित में से किसने गांधी के अहिंसक आंदोलन का विरोध के लिए भारत सेवक संघ का आयोजन किया था? तो किसने महात्मा गांधी का जो अहिंसा वाला आंदोलन था इसका विरोध किया और एक भारत सेवा संघ का स्थापना किया था? तो किसने किया था मेरे भाई? ये किया था ये पुतीन दास ने, विकल्प नंबर सी हो जाएगा, पुतीन दास। आगे देखें, सत्तर, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन बर्रा डकैती के लिए, बर्रा डकैती के लिए जिम्मेदार था? तो कौन सा संगठन बर्रा डकैती के लिए जिम्मेदार था, ये हमें बताना है। तो बर्रा डकैती 1908 में ये साथियों जो क्रांतिकारी गतिविधियां चल रही थी बंगाल विभाजन के बाद, तो धन जुटाने के लिए पुतिन दास के नेतृत्व में ढाका अनुशीलन समिति की गठित की गई थी। तो बर्रा डकैती का आयोजन यही किया था। अगर समिति पूछे तो बता देना अनुशीलन समिति। तो विकल्प नंबर आपका ये हो जाएगा, ये वाला। तो, तो साथियों हम लोग क्वेश्चन नंबर सत्तर तक देख लिए हैं, अभी आधा बाकी है, तो हम इसे अगले पेज पर जो है अगले वीडियो में पार्ट टू इसका लेकर आएंगे। तो पार्ट टू में हम लोग इसको बहुत ही अच्छे से फिर से देखेंगे, क्योंकि समय लगता है, वीडियो बड़ा ना हो जाए, बड़ा होगा तो हमें अपलोड करने में और आपको देखने में प्रॉब्लम होगी, इसलिए इस जो है यूपी स्पेशल जैसे टॉपिक को हम अगले जो है वीडियो में लेकर आएंगे, इसको पूरा करा देंगे, क्योंकि इसके बाद ही जस्ट आएगा, तो आप लोग इसको देख सकते हैं आराम से। तो हम लोग चलते हैं, मिलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन से हम लोग देखेंगे अगले, अगले वीडियो में वन फिफ्टी तक। तो नमस्कार साथियों, जय हिंद।